अलो गाइस, मैं देम इस अमिट सानी 27 जोलाई आज आज है और The Hindu Analysis में आपका स्वागत है, सुभई लेसन्स आते हैं शाम को MCQs के आते हैं और वह आप डेली देखी रहे होंगे important questions हैं और full detail में आपको उनको पढ़ना है और PDF आपको daily मिली जाती है जो मेरा Facebook का गुपर उसके उपर मडालता हूँ यह lessons बड़े important है, आज थोड़े से articles कम हैं, आज वैसे भी ground report आता है Saturday को तो यह words मुझे आज कुछ मिले हैं और बात करते हैं एक article की जो सबसे important है, जो करनाटका में हुआ है अब यह GS paper 2 के लिए बहुत important है, लेकिन यह essay का topic भी बनता है बहुत important क्योंकि कि जिस तरह से हम देख रहे हैं, कि मतलब motive क्या है इन सब चीजों का, कोई भी phase हो, independence के बाद में खासके 70s के बाद में यह बहुत ज़्यादा चल रहा है, जो center में power होती है वो चाती है कि states में भी वही party power में रहे, और center में कोई भी party हो, वो यही चाती है और हमेशा हमों कोशिश करते हैं, और पिछले कुछ सालों से चीज बहुत ज़्यादा, intensive भी हो गई है, बढ़ गई है बहुत ज़्यादा अभी करनाटका में जो हुआ है, वो एक तरह से मजाख ही कहा जाया, कि मतलब, क्या ये लोग सिर्फ इसी तीस के लिए ही आते हैं, और इनी तीस के लिए चुनते हैं, और सबसे वड़ा question इनके साथ भी नहीं है question है, लोग के साथ में, कि लोग कैसे यसे चुन लेते हैं, जिन लोगों को लोग जानते नहीं है और या फिर जानते हैं, तो फिर जानबूच के इगनॉर करते हैं, कि उनको सिर्फ पावर और पैसा ही चाहिए, फिर भी क्यों चुना जाता है पूरे करने के लिए वो लोग उनको चुनते हैं लेकिन यह क्या चलता है मतलब यह बिलकुल ही उस चीज के अगेंस्ट है और कोई किसी पार्टी के बात नहीं है यह सारी पार्टी इसका जो यही खेल चल रहा है और यह बहुत अनफॉर्टुनेट है मतलब इस चीज का कोई म लेकिन यह हो रहा है यह moral crisis है बहुत बड़ा और दिक्कत यह होती है कि हर चीज जो है वो पर्फेक्ट नहीं होती है लेकिन उसका कुछ intensity है moderate level के उपर यह होती है तब तब चीजें जो है manage हो जाती है लेकिन जब उसका intensity बढ़ जाता है तो वो बहुत जादा मतलब इस तरह से दिकत खड़ी करता है और वो फिर उसको stuck कर देता है आप यह देखेंगे कि मतलब कितने intensity यह चीज हो रही है और क्या कितनी चीजें जो ह हमारे सामने हो रही है public sphere के अंदर जो की सिर्फ इसी game के लिए हो रही है कि political existence हमारा बना रहे है जो motives है जो भी कुछ कुछ हो रहा है कोई law and order situation है कोई कुछ भी है उन सब का motive कहां जा रहा है हर चीज के अंदर वही होता है allegation लगता है वो party उसके question पूसती है और वो फिर उसके उपर allegation लग जाती है media का खेल है सारा मतलब devising game है यह सब कुछ ही मतलब ultimately यह दिखाता है कि हम कहीं आगे बढ़नी सकते है इस तरह से क्योंकि यहाँ motive ही दूसरा है जो चलाने वाले है जो authority जिनके पास हुए है जो last में lawmakers है उनके तो यही सब कुछ चल रहा है तो कहीं लगता ही निए कि वह sincere भी crisis है तो क्या वो लोगों के समस्य हैं पूरी खतम हो चुकी है जो आज यह इस तरह की game चल रहे है ऐसे ही और भी states में होता है और hopefully यह और भी states में होने वाला है जहां-जहां पर दूसरी government है तो यह क्या एक ही motive रहे गया है और इस चीज का क्या consequence होने वाला है और यह कहां इस उसके बर question उठाने चाहिए क्योंकि वो चीज सीधी सी है कि आपको जो करना वब नहीं कर रहे है उसके बाद कुछ और ही चीज में time pass हो रहा है तो question उठते है लेकिन अगर वो question जो है कोई पूछने से दबाता है और कोई आजकर क्या तरीका आगा है सिधा नहीं दबाते है कोई दूसरे groups आ जाएंगे और फिर वो उनके against question उठाने लग जाते हैं वो उनकी integrity पर सवाल उठाने लग जाते हैं अब कोई सवाल उठा रहा है तो उस सवाल को सुनना चाहिए ना कि उस इंसान को कौन बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है क्योंकि वो जो सवाल है वो legitimate है क नहीं है वो होना चाहिए तो ऐसे ही बहुत सारे cases में हो रहा है लिंचिंग वाले case में हुआ आज news भी आई है कि परसो एक group ने 49 लोगों ने चिठी लिगे थी रधान मंत्री जी को तो उन्होंने यह request कि कि इस चीज को देखा जाए और जो आपने बोला है पारलिमेंट में वो sufficient नहीं है इसके उपर पूरे मतलब यह लिए जाए steps इस तरह के hard steps otherwise यह चीज बहुत मुश्किल है क्योंकि यह चीज evidence सारे सामने है अब देखे क्या हो क्या है अब उन लोगों को दभाने के लिए या फिर कुछ और लोगों के जो difference of opinions हैं वो यह चीज है उन्होंने counter में जिठी आ गई 62 लोगों की वो 49 की थी पहले अब 62 लोगों की आ गई है वो यह कहने के इनके सारे इलजाम जो है फरजी है और देश की image खराब करने के लिए लेकिन यह चीज तो हमारे सामने है कि कुछ तो चल ही रहा है इसलिए concerns है mobile launching हो ही रही है और ऐसा उसको deny नहीं कर सक जाएगी तो और लोग बढ़ेंगे उनके और हिमत बढ़ेंगे ऐसे करते करते उन्हों का और बढ़ता जाएगा और बाकि जो लोग है फिर शुरुआत में तो वो चुप हैं लेकिन बाद में क्या होगा बाद में यह होगा कि वो कुछ करी नहीं पाएंगे क्योंकि उनका पावर इतना बढ़ जाएगा, जो रॉंग डुवर्स हैं, उनके संख्या इतनी बढ़ जाएगी, उनका पावर इतना बढ़ जाएगा, कि वो जो बाकि जो लोग पहले चुप थे, उनकी सारी पाव वो खीच लेंगे, और फिर वो मनमानी करेंगे, और फिर यह चाहकर भी कुछ नहीं बोल पाएंगे, इसलिए शुरुवात में ही चीज़ को क्वेश्चन करना बहुत जरूरी है, इसलिए क्वेश्चनिंग बहुत जरूरी है, लेकिन जो सारा कुछ हमारे सामने हो रहा है, लेकिन हम as a responsible surgeon क्या कर रहे हैं, क्या हम इसके लिए aware हैं, क्या ही चीज हमारे लिए accepted हैं, क्या ही चीज बिल्कुल सही हो रही है हमारे साम से और हम किस होप पर यह चीज देख रहे हैं, क्योंकि कुछ parameters होते हैं democracy के अंदर, कि कम से कम ऐसा नहीं होना चाहिए, कि मानते हैं कि growth जो होती है, बहुत मुश्किल होती है, गौर्णन के पास बहुत जिम्मेदारी होती है, और इतना diverse country को maintain करना बहुत मुश्किल है, लेकिन at least कुछ चीज़े हैं जो नहीं होनी चाहिए, अब जैसे mob lynching है, वो बिलकुल नहीं होनी चाहिए, यह तो एक ऐसा time में मतलब इस तरह का situation है, अब इसका authenticity जो है, वो तो कितना है कितना नहीं हो, एक अलग discussion का विश्या है, लेकिन ये चीज़ हमारे सामने हैं कि video evidence हैं, वहां पर क्या लोग बोल रहे हैं, क्या बोल के हैं सब कर रहे हैं और किसी बीधरम को अगर मोग कोई भी भी मारती हैं, चाहिए वो hindoo को musalman मार रह रहो चाहिए綠 मूसलमान को hindoo मार रह रही हो या पिर कोई दूसरे धरम के लोग को इस तरह से कर रहे हूँ, लेकिन उसमें जो चीज है वो गलत है ना अब देखें एक और चीज आप देखें इन सब चीजों के अंदर ये connected issues हैं कि पब्लिक स्पेर्प क्या और आज हो जो ऐसे का जो डॉप है कि उसके लिए मैं आप से इस चीज के पारे में बात कर रहा हूं कि कोई ये बोलता है कि अब उस time कहाते तो बात ये है वो जो उस time कोई questions उठा रहा होगा या फिर उसकी और issue के लिए questions उठा रहा है तो वो भी questions legitimate होय तो उसके पर काराई होनी चागिए मैं इस चीज पर question उठा रहा हूं तो इस पर काराई होनी चीज़िए तो दोनों ही गलत है ना लेकिन देखे कि दोनों ही लोग जो हैं वो question उठा रहे हैं और वो question उठाने की बजाए लेकिन क्या थरीका हो गया political कब हो जाता है जब वो question उठाने की बजाए ध्यान किस पर जाता है एक दूसरे को attack कर रहे हैं question क्या through तो question दोनों के हैं लेकिन एक दूसरे पर attack कर रहे हैं अब देखें यहाँ पर एक इसमें बात है कि जब उन्होंने प्रधान मंतरी को चिठी लिखी है तो उन्होंने सिधा प्रधान मंतरी से बोला है और उसकी डिमांड की है रिक्वेस्ट की है अब वो चीज नहीं हो रही है तो वो उसका क्लेरिफिकेशन देंगे लेकिन जो उस तो फिर counter किस point पर counter हो रहा है यह सोच ही आप कि किस चीज़ पर counter हो रहा होगा मतलब जो question उठा रहे हैं क्या legitimate नहीं है है या नहीं है यह चीज़ आमें decide करना होगा अगर यह legitimate है तो फिर यह question उठा ही नहीं चाहिए कि भी उसके question को और क्यों counter किया जा रहा है उनको क्या है अगर उनको यह लगता है कि बतलब यह चीज़ नहीं हो रही है तो फिर वो जो है उनी से सीधा discuss कर सकते हैं यह चीज़ कि इस तरह से ऐसा नहीं है यह गलत है और peaceful debate हो सकती है public sphere में debate हो सकती है किसी channel पर आईए है वो सब लोग personalities है famous entertainment industry की भी हैं सब लोग जो है platform पर आ सकत हैं और वो इस तरह से discuss कर सकते है राम से लेगे नहीं करना है यह देश बिल्कुल divide हो चुका है बिल्कुल दिख रहा है कि यह division है clear division है कि मतलब 50 लोग इस तरह चिथी लिख रहे हैं 50 लोग उसे counter में चिथी लिख रहे हैं यह बड़ा ही unfortunate है और फिर जो पहले चिथी लिख है और वो secular gang है यह सब कुछ है जबकि secular खुद भी मान रहे हैं कि देश secular है फिर भी secular होना भी गाली बता रहे हैं तो यह एक दिक्कत हो गई है बहुत ज़्यादा बड़ी तो अब इसमें solution क्या निकाला है इसका solution यह है कि जो concerns है पहली बात तो वो क्या legitimate है कि नहीं है कि नह हो रहा है सब कुछ दिख रहा सामने के उसको से मार रहे हैं फिर भी आप मना कर रहे हो इसका मदब तो बहुत बड़ी दिक्कत हो गई है और फिर यह question लिखने का कोई मतलब ही नहीं रहा गया फिर तो हमें तयार है ना चाहिए उस stage के लिए जब मन चाहा काम वो करेंगे मन चाहिए और question उठाने चाहिए और यह जो कुछ हो रहा है इसका क्या motive है क्या सरकार बनाना ही motive रहा गया है क्या कोई मुद्द रही नहीं रहा गया है यह देश के अंदर क्या और इतना unfortunate है कि ऐसा level आ चुका है देखिए पिसले दिनों हमने tv पर देखा कि वह यह पूछ रह क्योंकि जो true राम राजे है वो बिल्कुल peaceful राजे है और एक ऐसी संकल्पना है मतलब पदेश की state की जिसके अंदर कोई अन्याय नहीं हो रहा है equality है और proper law and order maintained है लोग खुश हाल है और चीजे जो है order में है लेकिन वो तो अच्छी बात है लेकिन बाद में क्या बोला बाद जदा majority से आएं और बिल्कुल भी कोई दूसरी party है वो बिल्कुल भी नहीं नहीं है सब कुछ इस तरह सरह है तो मतलब उन्होंने कहीं पर यह नहीं बोला कि हमारा मुद्दा है कि जो इतनी crucial समझ्चा है इतनी poverty है पानी के इतनी banker समझ्चा है इतना बड़ा issue है कि मतलब दूसरा targeting कहीं पर हो रही है कोई unfortunate law and order की situation है जो women section है उनके उपर इतने अत्याचार है मतलब ऐसे यह नियस crime जो हो बढ़ रहे है लेकर उनका कोई बात नहीं कि उन्होंने कहा कि अगले बार जो है फिर से हम party में मजभूद बने हमारी और फिर से सरकार बने और यह सरकार चल लोगने आए कोई बोल रहा है उसको बहुत लोगनेगे उनको बहुत तरह सब मक्तलब को कह बात हो गई कि कोई आप के देश को कुछ भी कह़ा है लेकिन हैं कि आप मरना नहीं चाहते हो बई तो फिर ये जैसे मान लिजे सैनिक भी ऐसे सोचने लग जाएं कि हम क्यों मरें देश में बहुत लोग हैं हम क्यों जागे मरें वहाँ पर ऐसे सोचने लग जाएं तो सोचिए क्या देश बचेगा नहीं बचेगा तो civilians की हैं कि ऐसी अगर चीज़े हमारे सामने हो रही है तो उनके उपर कम से काम कुछ तो क्वेश्चन उठाएं यह पूछें कि ऐसा क्यों यह क्या मोटिव है लेकिन एसा खुलके हो रहा है और वही दिक्कत हो गई है कि कुछ लोगों को बिलकुल यह चीज प्रॉबलम दे रही है फील हो रही है उनको इसको पर क्वेश्चन भी उठा रहे है और वो कोई वोईलेंट मीम से नहीं बोल रहे है वो क्वेश्चन ही उठा रहे है लेकिन उनको लेबल ऐसा किया जा रहा है देखिए पिसले दिनों क्या शांदार एक बात है कि मतलब जो क्वेश्चन उठा रह इसना नहीं हो रहा हैं तो एकर पर शाज़े करने होगी, उसको टर्ण तरह से घृआट करने लग गया कोई स्टोवि हुए है Stephen आगए कि जो जाश्री नहीं बोले को कब्रिस्तान भेजगव का मार दो कब्रिस्ता से मतलब क्या कि कब्रिस्तान जो है हिंदु धर में नहीं होता है तो अश्य में धरम कि उसका मैसिज इसका message है और इसको पूरी तरह से spread किया गया है अब देखें इसने बनाया उसकी तो गलती है यह लेकिन जो spread कर रहे है वो सोची है वो क्या लोग है वो इस किस चीज को support कर रहे हैं मतलब कि हमारा conscience का चला गया हम किस चीज को support कर रहे हैं यह तो मतलब एक चीज हो गए कि कल को कोई भी दूसरा इंसान सुनेगा तो उसका क्या मतलब निकालेगा कि क्या हिंदू लोग ऐसे होते हैं नहीं ऐसे नहीं होते हैं ऐसा धर्म नहीं है बिल्कुल भी नहीं है कोई धर्म ऐसे नहीं है और जैसे मैं मेरी बात करो मैं हिंदू तो मैं इस चीज़ को बिल्कुई accept नहीं कर सकता कि कोई इस तरह से ये बोले कि जो जैसे राम नहीं बोलेगा उसको कबरिस्तान में भेज़ दो इवन भगवान राम भी नहीं चाहेंगे कि कोई उनका नाम नहीं लेगा तो उनको कबरिस्तान भेज़ दो यह किस तरह का message है, लेकिर हम इसको support कर रहे हैं, हम इसको yes बोल रहे हैं, और इसको spread कर रहे हैं दूसरे लोगों के अंदर, तो यह हमारा conscious कहां चला गया, इसलिए बहुत बड़ी दिक्कत है, बहुत बड़ी दिक्कत है, बहुत बड़े question उठ गए हैं लोगों के समझदारी क कि यह क्या हो रहा है, और इतने अलागों के संक्यान उसको spread किया जा रहा है, और WhatsApp पे फैस्बूक पे फैल रहा है, यह क्या है, इसलिए हमारे सामने बहुत daring questions खड़े हो गए हैं और इनकी complexity बढ़ती जाएगी time के साथ-साथ में, क्योंकि जब तक लोग इसके उपर गलत च change आ सकता है, जहां पर पूरी मनमानी हो सकती है, क्योंकि लोग उसको acceptance दे रहे हैं, silent acceptance दे रहे हैं, उसको पर question नहीं उठागे, बिलकुल गलत चीज़ हो रही है, mob lynching और इसको पर question नहीं उठाएंगे, तो फिर किस पर question उठाएंगे, और question नहीं उठा रहे हैं, इसका dangerous उसके consequence भी होंगे, दुनिया में देश हैं, जैसे होंग कोंग में हो रहा है, चाइना इतना ज्यादा ऐसा autoconetic country है, कि मतलब बहुत ज्यादा हो surprise करता है, उसके भी खिलाफ लोग जो है, इतना daring तरीके से और protest कर रहे हैं, silent protest कर रहे हैं, कोई ऐसे मारा तोड नहीं कर रहे ह लेकिन उनने फिर वो सारे की सारे पीछे हट गया, उनने अपना protest रोग दिया, एक बार कह रहे हैं, और फिर यह देखा कि यह लोग कोन है, कहां से आये, उनने कुछ लोग को हट किया, लेकिन उनने किसी ने भी उसका जवाब नहीं दिया, क्योंकि उनको पैता था कि इनका इस तरह के गाने चल रहे हैं, का मोटिव क्या है, मोटिव समझने बहुत जरूरी है, और यह तो एक इतनी डेंजरस स्टेज है, मतलब ऐसी खतरनाक चीजों के रिगार्ड़े के हम कुश्चन नहीं उठा रहे हैं, यह बहुत बड़ी समस्या हो गई है, और इतनी बड़ी जनता है, वो के साथ में आते हैं, पॉजिटिव चीजों के लिए साथ में आते हैं, देश के कंस्ट्रक्ट्टिव सॉलिशन देने के लिए साथ में आते हैं, तो इस देश की बहुत बड़ी जनसंख्या है, सोचिए एक बिलियन लोग जो है, वो यह बोल रहे हैं कि हमें कै इसे भी पाने की समस्या को solve करना है, चाहिए आप कोई stress लगाई है, tax लगाई है, कुछ भी करिए, लेकिन इसको आप एक साल के अंदर-अंदर solve कीजिए, और ये time bound manner होना चाहिए, सोचे ऐसा campaign चले, तो करना नहीं पड़ेगा इनको, लेकिन करना ये नहीं करेंगे, क्योंकि कोई campaign ही नहीं, क्योंकि लोग divided हैं, अब आपने clear देखा है, कि मतलब celebrities भी divided हैं, कितना banker वाला ये division आ चुका है, लोगों के thinking के अंदर, क्या सच में ऐसा है, या फिर ये fuel किया गया, ये दिक्कत है, और fuel कैसे हो रहा है, fuel वहीं से हो रहा है, आप देखिए, अपने-अपने constitution values के अंदर बात कर रहा हूं, या फिर constitution values के against में बात कर रहा हूं, ये check होगा उसमें, और ये check के साफ से decide होगा कि मेरा motive क्या है, तो ऐसे हमें हर इंसान का motive पता करना बहुत जरूरी है, अगर नेता ऐसा करे तो उसका motive पता करना बहुत जरूरी है, इसका क्या motive है, इसमें पहले उन्होंने फरवरी में अप्लिकेशन दिती कि हम छोड़ना चाहते हैं लेकिन उसके ओपर कोई कारवाई नहीं की लेकिन फिर जब ये स्टेज आ गया कि उन्होंने ये बोला कि हम तो रिजाइन करेंगे तो फिर उनको डिस्क्वालिफाई किया गया तीन लोगों को तो ये मोटिफ जानना बड़ा जरूरी है लेकिन अब ऐसा हो रहा है अब ये कहने कि कॉंस्टिटूशन वेलिउस के अकोर्डिंग वो अगर रिजाइन करना चाहते हैं तो उसको रोक नहीं सकता कोई भी लेकिन इन्होंने उस चीज को थोड़ा मिस्यूस किया है स्पीकर ने उसनों उन्हों टाइम में पहले उसको एकसेप्ट नहीं किया और बाद में अब ये डिस्क्वालिफाई हो गए है तीन लोग अब उससे नंबर कम हो गया देखिए 222 रह गया है जो नंबर है और 222 में से 112 की अब जरूरत है अब देखिए जो यदियोरप्पा जो बीजेपी करे हैं इसक अफिर से अब भाइल ने फिर से अब शिरेफ इसनों तो लेकिन यहां पर इंपोर्टंड आर्टिकल 164 न बी तो ओसमें यह दिखाया गया घया है कि वही पोई इनसान अगर इसके अंदर कोई party बदलता है, party के अगेंस जाता है, इस तरह से कोई motive उसका ऐसा है, जो दोकी बाजी कोई party के साथ कर रहा है, तो वो anti-defection कर के case बनता है, उसमें speaker के पास वो पार होती है, तो अगर किसी को disqualify किया गया anti-defection के basis के उपर, तो वो उनको फिर re-elect होना तो अब E.N. को फिर से सुनाओ लड़ना पड़ेगा, by election होगे, लेकिन दूसरा किसी तरीके से अगर वो disqualify होते है, को दूसरा जैसे constitution provisions जो है, originally जो थे, उसके इसाफ से फिर वो बार हो जाते है, फिर वो चुनाओ भी लड़ सकते है, लेकिन यहां पर चुनाओ लड़ सक के उपर भी, और लेकिन इसके साथ साथ में जो इनका conduct है, पारलियमेंटरियन का और legislature का वो भी और discuss होना बहुत जादा जरूरी है, बहुत जादा जरूरी है, क्योंकि यह एक high time है, यह हो गया, ऐसे ही media है, सबसे बड़ा आज जो need होगी, यह media को कटदरे में खड़े करने की है, कि यह चाहती क्या, क्या motive है इनका, किस थरह के जो debates चलाते हैं, इतने crucial issues हैं, उनके उपर क्यों नहीं बात होती है, इतने जैसे पॉक्सो का भी Supreme Court ने बोला कि जहाँ पर सो special courts, sorry, सो से जादा case जहाँ पर हैं district में, वहाँ पर special court बनाया जाएंगे, पॉक्सो को बनाया की है, और ऐसे-से issues की बात ही हो रही है, और daily वही religious और division है, यह सब कुछ उसकी debate कर रहा है, तो क्या यह public conscience को influence नहीं कर रहे हैं, और क्या democracy के अंदर public conscience value नहीं रखता है, क्या लोगों का collective thinking है, वह value नहीं रखता है, सबसे जदा value रखता है वो, और उसको manipulate करना ही कोशन है, लेकिन कोई नहीं question उठा रहा है, तो किसी एक part को, media को sacrosanct मान लेना बहुत खतरनाक है, और यहाँ पर सबसे बड़ा roll इनिमीडिया का ही होता है, इस सारे issue के अंदर, क्योंकि वो inform करता है पुरे देश को, कि यह कुछ चल रहा है, और वो अगर distorted तरीके से inform करेगा, तो मत और चीज को support करने लग जाएंगे, और फिर last में बेडागर को जाएगा, तो यह situation है, इसलिए यह essay का एक बहुत important topic बनता है, और GS2 का पर यह बनता ही है, next है UK में, देखे UK में जो Boris Johnson चुने गए है, Boris Johnson को बोलाता है कि यह Britain के Trump है, और यह भी entertainment industry के ही product है, और इनके उपर कई गलती हैं, जैसे बार बार इनोंने कई सारी गलतिया की है, पब्लिक स्पेस में और अपॉलोजी भी दी है, जैसे उन्होंने ब्लैक जो लोग है, उनको पिकैनी बोला था, और बोला कि उनके smile watermelon जैसी है, और जो पैपवान गियन यह जो लोग है, उनको उनने कैनिबल्स बो लेकिन अभी भी इनको majority फिर से साबित करनी पड़ सकती है क्योंकि labor party जोईन के against में और no confidence motion ला सकती है तो क्या होता है देखना होगा लेकिन ये ब्रेक्जट के supporter तो हैं लेकिन conditions बड़ी ही unique हैं complex हैं तो इनको भी शायद extend करना पड़ेगा लेकिन हमारे लिए इतना important article नहीं है वहाँ की politics का है लेकिन ये देखना होगा कि world में इसका क्या consequence आता है और कैसे ये steps उठाते हैं ठीक है next एक issue आई है anti-tire clause जो है जिसके बारे में अभी UAPA Act की जो बात हुई है उसके अंदर suspicion उठाए गए हैं कि भी इसका misuse हो सकता है इसके अंदर ऐसा है कि जो ministry जो है वो उसका final decision होगा कि वो किसी को भी terrorist declare कर सकती है अब इसमें clarification आ रहा है देखिए जैसे इसको compare करें जैसे कल मैंने पढ़ा था एक student ने मुझे एक बेज़ा था कि जैसे जो roll act जो आया था उसके अंदर दो साल तक किसी को बिना trial के और jail में रख सकते थे ऐसा provision था उसके उपर कितना विरोध हुआ था लेकिन इस UAPA Act के नई provisions के according क्या होगा ministry किसी को declare कर देगी चाहे उसके उस इंसान के उपर past में कोई भी case नहीं हो तो वो इंसान terrorist गोशित हो जाएगा और unlimited time के लिए वो jail में भी रहेगा ऐसे provisions इसके अंदर है इसलिए questions हैं अब देखिए इसमें ये है कि ministry ने ये कहा है कि home ministry ये करेगी कि भई अगर उनके पास कोई proposal आता है तो वो किसी को terrorist गोशित करने के लिए चाहे उस इंसान की कोई past ministry नहीं रही हो कोई ऐसे corruption की या फिर terrorism की कि किसी भी तरह की लेकिन अगर उसके रिगादे कोई आता है proposal तो वो security agencies को भेजेंगे कि भई हमको लग रहा कि ए criminal है और terrorist है उसको फिर declare किया जाएगा उसके बाद में वो individual सीधा ministry को अप्रोच कर सकता है और फिर जो है independent committee अगर बना जाती है तो उसके भी सामने को अपना case रख सकता है तो यह इस तरह से उसको terrorist declare कर दिया जाएगा और यह इसमें कह रहे हैं कि इसका execution है उसमें बड़ी ही confusions and loopholes हैं और उसका फाइदा उठा जाए सकता है और misuse उसका हो सकता है कि कोई हो सकता है कि किसे ऐसे इंसान को अगर मान लेजिए agencies वगरा जो हैं वो सही तरीक ऐसे काम नहीं करती है future में possibility ऐसी है कि नहीं करें तो फिर वो किसी ऐसे इंसान को भी declare कर सकते है जो कि terrorist actual में नहीं है ऐसे provisions हैं तो ऐसे provisions होना यह बड़ा खतरना है क्योंकि इसमें लास्ट में सिर्फ ministry declare करेगी वो convince होगी तो वो कर सकती है तो यह है और उन्होंने यह भी बोल दिया है भी पारलेमेंट में हो मिनिस्टर ने कि अर्बन नक्सल्स जो हैं उनको भी चेतावनी दी है और जो देश के interest के against हैं जो कल हमने देखा था तो किस त समझे आते थे बहुत सारी debates में उनका हिसा था, think tank थे देश के, आज कुछ जो लोग हैं उनमें से और वो जेल में बैठे हैं उनके पर बड़े charges, sedition के charges हैं उनके उपर तो ऐसे में अगर उनको terrorist declare कर दे आता है तो फिर वो आज इवन जेल में गए और कुछ भी हो सकता है terrorist declare या कल को capital punishment के provisions निकाल के आ जाएंगी जो terrorist declare हो गए उनको सब को फांसी चड़ाओ, तो फिर तो इस तरह से उनलों के लिए सीधा रस्ता फांसी का भी हो सकता है, यह possibilities है, ठीक है यह अभी है नहीं, possibilities हो सकते हैं क्योंकि यहां से रस्ता निकलता है उसका, इसलिए यह दिक्क प्राइट मेंबर मतलब कि दूसरी पार्टी का या फिर कोई MLA, MP जो हैं, वो ministers नहीं है, वो जब लेकर आते हैं तो प्राइट मेंबर भी होता है, और इंटोंने यह लेकर आते हैं कि state की funding होनी चाहिए, elections के अंदर, अभी यह कह रहे हैं, दिक्कत यह है कि जो provisions हैं, उसके according 70,00,000 से उपर खर्च नहीं हो सकते हैं, लेकिन यह कह रहे हैं कि कोई भी चुनाओ 70,00,000 से कम में सलट नहीं सकता है, इसका मतलब जो कोई इमानदारी से अगर चुनाओ लड़ना चाहेगा 70,00,000 रुपे की limit में तो वो चुनाओ लड़ी नहीं सकता है, यह possible नहीं है कि 70,00 साथ में आप यह कर लो इसको manage, इसका मतलब यह एक silent acceptance है कि भई corruption हो गई होगा election की funding के अंदर, और 70,00,000 से उपर फैसा खर्च ही होगा, क्योंकि कि किसी भी माइने में 70,00,000 से कम पैसा खर्च नहीं होता है, उपर ही खर्च होता है, जितनी रेलिया होती हैं सब कुछ होता ह और actual में तो कितना खर्च हुआ, आपको बताईए, 1000,00,000 क्रोड उपर खर्च हुए हैं, तो इसका मतलब क्रोड़ों में पैसे खर्च हुए हैं, तो फिर यह 70,00,000 के limit जो हटानी चाहिए, और state का funding इसमें होना चाहिए, ताकि उसका सारा ब्योरा रहे, कैसे है, क्या है, ल रख पाएगा, अथोर्टी से वो practically समझने वाली बात है, हम जान दे हैं कि जब RBI, Election Commission of India, इन पर allegation लग रहे हैं, तो फिर SBI कितनी बड़ी, जो है, मजबूत बोड़ी है, वो देखने वाली बात है, कि वो कितना information को secure रख पाएगे, bonds के regarding, और फिर यह भी बोल दिया है, ज कता नहीं लगेगा, और वो इतने पैसे अगर मिल भी रहे हो, इसका मतलब उसका सिधा intention क्या, उसका motive क्या है, कि उनको फाइदा पहुचाया जाएगा, यह nepotism है, crony capitalism जिसको बोल सकते है, यह वो है, next, अभी census 2017 में हुई थी, elephants के regarding, 5 साल में एक बार होती है, और project elephant जो है, इस देश में जो चलाया गया था 90's में, उसके अंडर यह होती है, उसके according करनाट का में सबसे ज़्यादा elephants की population है, उसके बाद में असाम है, फिर केरला है, लेकिन यह कह रहें कि केरला के अंदर हो सकता है कि कम count हुए हो, और total जो है, वो 27,312 गिने गए हैं, लेकिन यह कह र उसमें 5,706 जो हैं, वो दिखाए गए हैं, तो इसका मतलब सतरवाली census के अंदर हो सकता है, खम हो, तो यह भी एक situation है, आपके लिए important यह है कि 5 साल में होती है census, project elephant के अंदर होती है, और इसमें इतना number है, तो number decline पे है, लगबग 2200 के आजपस number जो हो, कम हो गए है, elephants के, project elephant देश में चलता है, चल रहा है, next, North Korea की, जो एक नई missile उन्होंने launch किया, उन्होंने signal दिया है, कि सब कुछ सही नहीं है, क्योंकि South Korea ने क्या किया है, अभी, अमेरिका का strategic partner है, तो F-35 planes लिये है, उन्होंने, F-35 आपको पता ही है, कि बड़े ही, जो है, advanced planes है, और जिसके regarding issue आ कि Turkey को बेचने वाला था, अमेरिका लेकिन अब नहीं बेचेगा, क्योंकि Turkey ने S-400, जो missile defense system जो है, उसकी deal कर लिया है, रश्या से, इसलिए F-35 plane जो नहीं दिये जाएंगे, और F-35 बहुत advanced planes हैं, और यह अभी South Korea खरीदेगा, तो यह उन्होंने खरीदे है, इसलिए इनको problem हो गई है, अब यह जो गुसे में रहते हैं, गॉलमोल आदमी, किम जोंग उन, हमेशा ही थोड़े सा aggressive mood में रहते हैं, और अभी इनोंने जो है, खुद observe किया है, उस mission को जहांपर एक missile का उनोंने testing की है, और वो इलजाम लगा रहे हैं, South Korea के ओपर कि यह double dealing कर रहे हैं, कि हम अग्रेसिव रहते हैं, इसलिए वो चीज बैलेंस है, लेकिन यह कहने हैं, कि जब भी हमने nuclear facilities को end किया, हमारा जो है, हमने soft position ली तो हो सकता है, South हम पर attack कर दे, यह सबसे बड़ा खत्रा इंगो रहता है, और South की help करता है, America, इसलिए यह allegation है, ठीक है, और South में America ने बोल दि तो अमेरिका को दिकत होती है, next, 9 Indian sailors जो हैं, वो return होंगे, 12 अभी पकड़े गए थे, किस में पकड़े गए थे, कि अभी जो एक empty Rhea नाम का, एक Panama registered एक वैसल था, जो की state of Hormuz में इरान ने capture कर लिया, उससे पहले 18 लोग को, sorry, उससे पहले उन्होंने जो UK वाला जो ship capture किया उसमें जो Stena Emperor जो था, उसमें 18 Indians थे, तो 18 उसमें थे, 12 इस वाले में हैं, तो total 30 इरान के पास है, उसमें से 9 भेजेगा, और ये 9 इन 12 में से हैं, और 3 को अभी investigate कर रहा है, तो ये आप से पूच सकते हैं, state of Hormuz के बारे में, और इसका नाम था, जिसमें 12 Indians थे, और ये Stena Emperor इसका नाम था, उसमें 18 Indians थे, नेक्स्ट ये जो इसु में आपको बताया कि इन्होंने Hong Kong देखे, कितना bravely जो है, चाहिना जिसे देश को भी लगातार प्रोटेस्ट कर रहे है, जिस बिल कर रिगार्डिंग इस उठा था, वो बिल भी end हो गया, लेकिन फिर भी इनका प्रो जो ever going चलता है, South China Sea है, चाहिना के South में, यहाँ पर आपको दिख रहा मैप यह चाहिना है, इसके South में यह, South China Sea है, यहाँ पर यह आप रेड कलर की देख रहे हो, यह 9 dash line इसको बोलते है, मतलब famously 9 dash line इसको नाम दिया जाता है, यहाँ पर चाहिना जो है, वो बोलता है कि यह म maritime के laws जो है, उसके according, 200 nautical miles तक exclusive economic zone होता है, और 12 nautical miles तक क्या होता है, territorial waters होते हैं, तो यहाँ पर इन सब का, यह ब्रुने ही है, यहाँ पर यह Malaysia है, यह वियतनाम है, इन सब के जो है दिकार होते हैं, South China Sea के अंदर यहाँ पर, और इन islands के साब से भी, लेकिन यह, क्या इन्हो जुद्ध देश हैं, तो उन्होंने बोला कि, इस पार्टली आइलेंड जो है यह वाले, और पार्सनल आइलेंड जो है, यह हमारे हैं, इसका बंदर इसके 200 nautical miles तक यह जो है, चाइना का area रहेगा, तो इस तरह से इसने 9 dash line बना दी, और इसको बोलते है 9 dash line, और इसके हिस आप से यह सब के अधिकारों पर जो है, फन लगा के बैठा है, अब यह ब्रुनेई का भी अधिकार खराब हो रहा है, मलेशिया का भी वियत्नाम का भी, वियत्नाम के साथ में इसके issues चलते ही रहते हैं, अभी देखे यह कंबोडिया है, इस कंबोडिया के उपर यहां पर एक दरीम नाम का इक इंस्टॉलेशन है, जो एक सोनब्य एकड में फैला है, इसके अदर से 62 एकड जो है, इसने चाइना को दे दिया, एक डील साइन कर ली है, और यह पहला मतलब इस साथ चाइना सी के एरिया में यह होगा, पोर्ट जिसको चाइना जो है, यहां पर प्रो है, वो चाइना चलाएगा, और यह इंडो चाइना का सारा एरिया है, वियतनाम है, लाओस है, लाओस तो लैंड रॉक कंट्री है, यह केमबोडिया है, यह थाइलेंड है, और यह मैनमार है, और यह चाइना है, तो यह आपको ध्यान रखना है सारा, और इसमें से क्वेशन जरूर पूछेंगे ये लोग, ठीक है ये देखें इन्हों ने जो ये colored पे दिखा रखा है Malaysia के boundary यहां तक है, ये यहां है फिर यह दर से यहां है, फिर यह दर से यहां है Philippines की green वाली है, यहां तक है क्योंकि Philippines ये वाला है सबसे ज़्यदा record इनके साथ में इनके पास में है जो Olympics के अंदर सबसे ज़्यदा swimming के अंदर records इनके पास में और बहुत कम टाइम में एक एक बाद championship इन्होंने 8-8 battle जीते हैं इनका record तोड़ दिया है America के ही एक star है Drezel Celeb Drezel जो है उन्होंने तोड़ दिया है 100-meter का record और सिथ 49.50 49.50 seconds के अंदर इन्होंने 100-meter का freestyle के title जीत लिया है बहुत मुश्किल होता है पानी में तेरना और 50-second के अंदर मतलब 50 से भी कम second के अंदर और 100-meter पार कर लेना लेकिन उन्होंने किया है यह है यूथ देशों का और बहुत शांदर अचीवमेंट कर रहा है इंडिया में भी बहुत शांदर अचीवमेंट कर रहे हैं लेकिन जो इनको support हो इतना इंडिया में नहीं है और उसका बहुत बड़ा reason है कि जो priorities है वो कुछ different है क्या priorities हमारे देश में उसका example देखते हैं हलागि बहुत negative बात है लेकिन दिक्तत है देखिए पिछले दिनों हमने सुना था एक सत्यपाल मलिक जी है एक minister है minister है वो पहले वो IPS थे वो minister है उन्होंने तीसरी बार बोला कि इंसान जो है किसी नहीं देखा कि वो पहले बंदर था कोई बंदर के संथान नहीं है जो evidences मिले हैं जो सारी similarities हैं एपस के अंदर और इंसानों के अंदर जो उनके genetic evidences हैं हमारे पास में जो हडिया मिली हैं जो homologus homogenous organs मिले हैं वो सब फर्जी हैं इनके साफ से इंसान ऐसा ही था और रिशी मूनियों ने बनाया था लेकिन यह नहीं बता रहे हैं रिशी मूनी कहां से आये तो यह बड़ी दिक्कात है इसका मतलब उन्यूर्स में जो गोल्डी लॉग जौन रहे है हमके ऐसे कहीं पर life form हो सकती है टाइटन जो सैटन का जो मून है वहां पर जो हम ढूंड रहे हैं life की forms इसका मतलब उन सब को cancel कर देना चाहिए और उनके बजाए हमें life forms की बजाए में रिशी मूनी जो है इनसान जो है वो पैदा कर सकते हैं तो यह बड़े बिजार मतलब मि में faith रखते हैं वो क्या सीखेंगे इनसे नई international क्या सीखेंगे यह openly बोला जा रहा है ऐसा ही बड़े-बड़े बिमारे बड़े-बड़े claims है कि भई ऐसा होता है हम जानते हैं कि गौम दूर्पिने से cancer ठीक होता है अब उससे कहीं पहले बाब उसके research कीजिए फिर आप बो है वो कह रहे है कि cow जो है वो oxygen को exhale करती है oxygen exhale करती है अब देखिए एक तो दुसमें दो बात है हम सांस लेते सांस छोड़ते हैं उसमें carbon die उसा डिकतर होती है छोड़ने वाले में कुछ oxygen भी होती है लेकिन यह बोलना कि oxygen exhale ही करती है यह गरदब का statement है और यह कहरे है कि इससे TBB क्यों हो सकती है बहुत सांस की विमारे ठीक हो सकती है जो आए कि आप आसपास रहेंगे तो बहुत सकता है चीज पॉसिबल हो लेकिन क्या evidence है scientific evidence क्या है क्या बिना scientific evidence के कोई ilaj possible है इस दुनिया के अंदर क्या आपको कोई बोले कि इस दवाई आप ले लीजे इसका पता नहीं है कि इससे आपकी भीमारे ठीक होगी नहीं होगी वो हमें नहीं पता लेकिन बोला जाता है कि ऐसा होता इससे क्या वो दवाई आप लेंगे नहीं लेंगे तो यह misleading है और यह देखे कौन कर रहा है चीफ मिनिस्टर और यह ministers कर रहे हैं जो center minister union minister है IPS है जो पहले रहे है तो यह क्या दिक्कत वाली बाते नहीं है क्या questionable बाते नहीं है सोचने वाली बात है एक जो hate song की बात आई यह देखे इतना गजब से spread हुआ है और इतना questionable बात है कबिस्तान भेजने की बात है तो यह इतने बड़े questions हैं अब बहुत लोग मुझे बोलेंगे कि आपको दिक्क के अंदर ऐसा बोला जाता है और क्या खासकर हम हिंदु धर्म की बिलीवर हैं उसमें पैदा हुए हैं तो हमने क्या आज तक ऐसे सीख सुनी है कि भई राम के नाम पर आप किसी को कप्र साम बेज़ दो नहीं तो क्या ही questionable नहीं है लेकिन इसको भी troll किया जा रहा है इसके regarding क लेकिन question नहीं उठाएंगे तो यह लोग की तास बढ़ती जाएगी और फिर यह stage आ जाएगा कि मनमानी होगी और कुछ भी होगा यह इसलिए बहुत बड़ी दिक्का था तो यह priorities के शुए कि देश की priorities क्या है हमारे यहां पर जो coverage मिल रहा है मीडिया का देखिए इतने बाकी इन नॉंसेंसिकल चीजों को daily coverage भिल रहा है मतलब उनका priority है divide करना उनका priority देश को inspire करना नहीं है ठीक है यह issue है यह आज का lesson था कल मिलेंगे thanks a lot keep watching it उसमीच